जय हिंद प्यारे साथियों, फाइनली आप लोगों का जो है पीएनएसटी का काउंसलिंग प्रोसेस का यहाँ पे शेड्यूल इन्होंने डिसाइड कर दिया है। आप लोगों को जो ईमेल मिला था डीएचएस के द्वारा एमपी ऑनलाइन के माध्यम से, तो फाइनली जो एक सितंबर आप लोगों की डेट बताया था, तो इवनिंग तक आप लोगों का यहाँ पे लिंक ओपन हो जाएगा ऐसा मैंने कहा था। और फाइनली यहाँ पे देखिए आप लोगों का जो है शेड्यूल बिल्कुल डिसाइड कर दिया है, किस प्रकार से आप लोगों को काउंसलिंग करना है, ये सारी डिटेल यहाँ पे आप लोगों को बताऊंगा। सबसे पहले डिस्कस करेंगे आप लोगों का शेड्यूल क्या रहने वाला है और कितनी कॉलेज की सीटें यहाँ पे आप लोगों की बची हैं और CUT-OFF क्या-क्या रहने वाला है, कितने CUT-OFF आप लोगों की जा सकती है। तो बने रहिए वीडियो में अंतिम तक, एक एक डिटेल यहाँ पे हम लोग जानेंगे। ओके गाइस, चलिए। और हाँ, चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब जरूर कर ले और बेल आइकन को प्रेस कर दे ताकि समय समय पे आप लोगों को लेटेस्ट वीडियो और नोटिफिकेशन मिलते रहे। देखिए जैसा कि होम पेज पे दिखाई दे रहा है, यहाँ पे आप लोगों का जो है क्या-क्या हम लोग देखने वाले हैं। सबसे पहले बात कर दूँ यहाँ पे schedule of PNST counselling first round. तो फर्स्ट राउंड का यहाँ पे आप लोगों का शेड्यूल डिसाइड कर दिया है, आप यहाँ से पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हो। ओके गाइस, देन यहाँ पे roll number for Bega Sahariya and Bharia candidates of PNST counselling 2021, okay 2021 के लिए। तो यहाँ पे बेगा सहरिया वालों का रोल नंबर भी दे रखा है कि कौन-कौन से कैंडिडेट, बेगा सहरिया वाले कैंडिडेट, कितने कैंडिडेट यहाँ पे पार्टिसिपेट करते हैं, उनका रोल नंबर भी दे रखा है। देन यहाँ पे seat chart of PNST counselling का दे रखा है, यानी कितनी सीटें आप लोगों की है, और रूल्स ऑफ PNST counselling 2021। तो सभी जानकारी यहाँ पे एक एक करके हम लोग समझेंगे। तो सबसे पहले देखते हैं आप लोगों का शेड्यूल क्या रहने वाला है। ओके गाइस, तो गाइस यहाँ पे देखिए आप लोगों का पीडीएफ डाउनलोड हो चुका है और ये देखिए आप लोगों का schedule of PNST first round counselling 2021 2021 DHS। सबसे पहले यहाँ पे आप लोगों की कुछ इंपॉर्टेंट डेट दी है, पूरा शेड्यूल दिया है आप लोगों का, क्या क्या एक्टिविटी आप लोगों की आगे रहने वाली। सबसे पहले आप लोगों को क्या करना होगा, तो देखिए सबसे पहले सीरियल नंबर फर्स्ट पे आ जाते हैं हम लोग, choice filling and registration start date. ये आप लोगों की 1 सितंबर यानी आज से ही आप लोगों की जो है चॉइस फिलिंग स्टार्ट हो जाएंगी और लास्ट डेट आप लोगों की क्या रहने वाली है चॉइस फिलिंग और रजिस्ट्रेशन की, तो वो रहने वाली 7 सितंबर। जैसा कि ईमेल में बताया था बिल्कुल उसी के अनुसार यहाँ पे आप लोगों का शेड्यूल इन्होंने डिसाइड किया है। देन बात करेंगे यहाँ पे थर्ड नंबर पे सेंटर अलॉटमेंट लिस्ट। आप लोगों की जो एक अलॉटमेंट लिस्ट आ जाएगी वो 17 सितंबर को आ जाएगी। यहाँ पे बताएगा कि आप लोगों को कौन-कौन सी कॉलेज यहाँ पे अलॉटेड हुई है।
लास्ट आप लोगों की जो प्रोसेस रहने वाली, चौथे नंबर पर रहने वाली रिपोर्टिंग ऑफ कैंडिडेट्स। तो आप लोगों को जो रिपोर्टिंग करना है वो कब करना है, 18 सितंबर से लेके आप लोगों का 25 सितंबर तक। 18 सितंबर से लेके 25 सितंबर तक आप लोगों को कॉलेज में रिपोर्ट करना होगा। यानी कितने दिन दिया है आप लोगों का, तो देखिए कम से कम यहाँ पे एक सप्ताह का समय दिया है आप लोगों को रिपोर्टिंग करने का। जो जो भी कैंडिडेट है उनका एक सप्ताह का समय दिया है। ओके गाइस, तो ध्यान रखें आप लोगों को इस समय के अनुसार ही आप लोगों को सभी डॉक्यूमेंट भी अरेंज कर लेना होगा, जैसे ही आप लोगों का नाम अलॉटमेंट लिस्ट में आ जाता है। अब बात करेंगे यहाँ पे इम्पोर्टेंट आप लोगों की कितनी सीटें बची है, उसके बाद जानेंगे CUT-OFF क्या जाने वाला है। ओके, तो डियर स्टूडेंट, ये रहा आप लोगों के सामने कितनी सीटें आप लोगों की कौन-कौन सी कॉलेज में बची है उसकी पूरी लिस्ट। PNST 2020-21 first round centre wise vacancy chart. Okay, तो देखिए यहाँ पे टोटल आप लोगों की सीटों के बारे में बात कर ले तो आप लोगों की सीटें देखते हो। ओके, सबसे पहले बात कर लूँ यहाँ पे कॉलेज नेम, प्रशिक्षण केंद्र आप लोगों के 10 कॉलेज है और कुल सभी में 60-60 ओके सीटें हैं। मात्र एक कॉलेज है जो कि अनूपपुर, वहाँ पे 30 सीटें हैं। तो आप सभी साथियों को बता दूं, सभी प्रशिक्षण केंद्र जो कि दसों की दस कॉलेज है उनमें से एक कॉलेज है अनूपपुर, उसमें मात्र 30 सीटें हैं और बाकी जो प्रशिक्षण केंद्र है उनमें आप लोगों की 60 सीटें हैं। बात कर लेंगे सबसे पहले नंबर पे आपकी कौन सी कॉलेज है, तो ये है यहाँ पे जबलपुर प्रशिक्षण कॉलेज। यहाँ पे देखिए कुल सीटें आप लोगों की 60 है, जिनमें से अलग-अलग यानी आप लोगों की जो है कैटेगरी में डिवाइड कर रखा है, EWS, अनारक्षित, ओके, और भी अदर अदर। यानी देखिए टोटल सीटों की बात करें यहाँ पे सभी देखिए सभी कॉलेज में साठ साठ सीटें हैं। जैसे उज्जैन हो गया, देवास हो गया, सतना हो गया, रायसेन हो गया, दतिया हो गया, विदिशा हो गया, झाबुआ, मंदसौर और अनूपपुर। इस प्रकार 10 कॉलेज आप लोगों के सामने हैं। ओके, यहाँ पे खुली प्रतियोगिता के लिए 15-15 सीटें रखा है और जैसे कि आशा कार्यकर्ता के लिए एक एक सीटें दे रखा है। जनरल वालों की टोटल एक सौ चौवन सीटें हैं। कितनी? एक सौ चौवन सीटें हैं। और EWS वालों के लिए आप लोगों की 57 सीटें हैं। और जैसे कि हाँ, आप लोगों का जो है अनुसूचित जा, जाति के लिए 91, जनजाति के लिए 114। इस प्रकार आप लोगों की सीटें यहाँ पे डिवाइड कर रखा है। ओके गाइस, चलिए जैसे कि ईडब्ल्यूएस के लिए यहाँ पे देखिए खुली प्रतियोगिता वालों कैंडिडेट के लिए छः से सीटें सभी के लिए डिवाइड कर रखा है। ओके गाइस, और आशा कार्यकर्ताओं के लिए कोई भी सीट नहीं है ईडब्ल्यूएस आशा कार्यकर्ता के लिए। Then next की बात कर लेते हैं, यहाँ पे आप लोगों का अनुसूचित जाति यानी एससी कैंडिडेट के लिए कुल दस सीटें हैं। कितनी? एससी कैंडिडेट के लिए यानी दस दस डिवाइड कर रखा है, दस दस सीटें यहाँ पे सभी कॉलेज में अवेलेबल है यानी आरक्षित है। उनमें से नौ नौ सीटें आप लोगों की जो है खुली प्रतियोगिता वालों के लिए है और आशा कार्यकर्ता के लिए एक एक सीटें अवेलेबल है। जैसे कि अनूपपुर में कोई भी सीटें नहीं है आशा कार्यकर्ता के लिए, ये आप लोगों को ध्यान देना है। इसी प्रकार आप लोगों को आप लोगों की कॉलेज चॉइस फिल करना है। देन बात कर लेंगे यहाँ पे अनुसूचित जनजाति की एक सौ चौदह यानी देखिए यहाँ पे टोटल आप लोगों की देखिए देख कुल अलग अलग कॉलेज में बारह सीटें अवेलेबल रखा है। ओके, जबलपुर बारह, उज्जैन बारह, देवास अलग अलग सभी कॉलेज में बारह रखा है और अनूपपुर में छः सीटें रखा है एसटी कैंडिडेट के लिए। बात करेंगे इस प्रकार देखा जाए तो खुली प्रतियोगिता के लिए ग्यारह सीटें अवेलेबल है सभी कॉलेज में, अनूपपुर को छोड़ के अनूपपुर में छः मिलेगी और आशा कार्यकर्ता के लिए एक एक सीटें हैं, ध्यान रखें। और अनूपपुर में आप लोगों को आशा कार्यकर्ता के लिए सीटें नहीं मिलेगी, ये ध्यान देना है। तो देखिए अब बात करते हैं यहाँ पे नेक्स्ट, तो अन्य पिछड़ा वर्ग, अन्य पिछड़ा वर्ग के लिए यहाँ पे सोलह सोलह सीटें हैं सभी कॉलेज में, आठ और आठ है आप लोगों की अनूपपुर कॉलेज में। देन यहाँ पे पंद्रह पंद्रह आप लोगों की खुली प्रतियोगिता वाले कैंडिडेट के लिए यहाँ पे आरक्षित रखा है और आशा कार्यकर्ता के लिए एक एक सीटें आप लोगों को दे रखा है। दिव्यांग जो कैंडिडेट रहेंगे उनको चार प्रतिशत का यहाँ पे यानी चार चार सीटें उनकी पहले से ही आरक्षित रहेगी, ये भी ध्यान रखेंगे आप लोग। आशा कार्यकर्ता और कैंडिडेट जो कि आशा कार्यकर्ता कैंडिडेट है वो ध्यान रखेंगे कि अनूपपुर में आप लोगों को अनूपपुर कॉलेज चॉइस नहीं करना है, चॉइस फिलिंग में अनूपपुर कॉलेज नहीं चुनना है क्योंकि वहाँ पे आशा कार्यकर्ता की कोई भी सीटें नहीं है। ओके गाइस, देखिए यहाँ पे टोटल सीटों की बात करें तो देखिए आप लोगों की नौ कॉलेज यानी नौ में साठ को गुना कर लेते हैं हम लोग, नौ छः चौवन पाँच सौ चालीस सीटें ये आप लोगों की कितनी है। ओके, और अलग से तीस आप लोगों की अनूपपुर की यानी पाँच सौ सत्तर सीटें आप लोगों की टोटल बन रही है। अब गाइस यहाँ पे आप लोगों का CUT-OFF क्या रहने वाला है, ये तो देखिए काफ़ी अच्छा और शानदार CUT-OFF यहाँ पे रहने वाला है। सभी कैंडिडेट कितने नंबर वाले कैंडिडेट यहाँ पे पार्टिसिपेट कर सकते हैं, तो देखिए मैं आप सभी कैंडिडेट को सजेस्ट करना चाहूँगा कि सभी कैंडिडेट यहाँ पे पार्टिसिपेट करें, कम से कम नंबर वाले भी कैंडिडेट यहाँ पे पार्टिसिपेट करें। क्यों? ओके गाइस, ये आप लोगों को ध्यान में रखना है, कम से कम नंबर वाले भी कैंडिडेट यहाँ पे पार्टिसिपेट करें, क्योंकि यहाँ पे अब आप लोगों के लिए लास्ट चांस है और लास्ट चांस में अगर आप लोगों को कॉलेज मिल जाती है तो अच्छी बात है। उसके बाद हम एक और वीडियो आप लोगों के लिए लेके आने वाले हैं, वो वीडियो रहने वाला है आप लोगों का CUT-OFF का वीडियो। ओके गाइस, वीडियो में बने रहिए अंतिम तक। CUT-OFF का शानदार वीडियो नेक्स्ट वीडियो आप लोगों का मिलेगा और बिल्कुल एक्सेप्टेड CUT-OFF यहाँ पे आप लोगों को बताया जाएगा। ओके, थैंक यू गाइस, पुनः इसी प्रकार के लेटेस्ट वीडियो के साथ मिलते रहेंगे हम। और हाँ, आगे एक और वीडियो आप लोगों को लेके आने वाले हैं कि काउंसलिंग प्रोसेस आगे कैसे करना है, लिंक कब तक ओपन हो जाएगी, ये भी आप लोगों को बता दूं मैं नेक्स्ट वीडियो में बताने वाले हैं।